Hi guys, Deep electronics lab में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास एक 10 एम्पियर का S M P S power supply repair होने के लिए आया हुआ है। इसके अंदर एक अनोखा problem है जो कि बहुत ही कम SMPS के अंदर हमें देखने को मिलता है। बेसिकली क्या है ना, जब इसके अंदर एसी सप्लाई इनपुट करता हूँ तो आउटपुट में हमें 12 वोल्ट हमेशा देखने को मिलता है, लेकिन जैसे ही मैं लोड देने जाता हूँ या कस्टमर लोड देने जाते हैं तो वो चीज़ नहीं चलते, कुछ भी नहीं चलते, लेकिन आउटपुट में हमें बराबर 12 वोल्ट देखने को मिलता है। तो इस problem को समझने के लिए मैं इसके अंदर जो वोल्टेज मेजरमेंट का जो चीज़ है ना वो आपको चल दिखाता हूँ, या आउटपुट का जो वोल्टेज है वो आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ, तभी आपको पता चलेगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इसके अंदर एसी सप्लाई इनपुट करना है। तो एसी सप्लाई इनपुट करने के लिए हमें इसके साथ एक एसी केबल को मैं इंसर्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए इस साइड इनपुट हो गया है इसका। तो इसके अंदर 230 वोल्ट एसी इनपुट करने के लिए हमें इस केबल को लगाना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने लगा दिया हूँ। अब इसका जो आउटपुट का वोल्टेज है वो आपको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए एक इंडिकेटर आपको शो हो रहा होगा, यहाँ पे ये वाले इंडिकेटर, यहाँ से भी आपको पता लग जाएगा कि इसका आउटपुट से हमें वोल्टेज आउटपुट हो रहा है कि नहीं। तो चलिए इसके लिए यहाँ पे हमारे पास बोर्ड है, इस बोर्ड के अंदर मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद स्विच तो ऑन करा हुआ है। यहाँ पे देखिए यहाँ का जो इंडिकेटर है ये ग्लो कर रहा है, लेकिन फुल ब्राइटनेस में नहीं ग्लो कर रहा है, ये थोड़ा सा डिम आपको देखने को मिल रहा है। अब इसका आउटपुट वोल्टेज की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं आउटपुट वोल्टेज का भी चेक कर लेता हूँ कि इसका आउटपुट वोल्टेज कितना देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इसका नेगेटिव, इसका पॉजिटिव। आप यहाँ पे देखिए 12 वोल्ट स्टेबल हमें प्रॉपर देखने को मिल रहा है 12 वोल्ट, और ये S M P S twelve volt का ही है, लेकिन इसका जो एम्पियर है वो 10 एम्पियर। यहाँ पे देखिए सीसीटीवी का SMPS था, पीछे आपको साफ साफ देखने को मिल रहा है। इसके आउटपुट में 12 वोल्ट मिलेगा और 10 एम्पियर ये लोड ले सकता है। तो यहाँ पे 12 वोल्ट ओके मिल रहा है, लेकिन हमारे पास एक 12 वोल्ट का ये फैन है। देखिए इस फैन को मैं चलाने की कोशिश करता हूँ, मैं कोशिश करूँगा तो देखिएगा ये नहीं चलेगा। यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ परमानेंटली, इस साइड में पॉजिटिव और इस साइड में नेगेटिव। तो देख सकते हो कि हमारा फैन नहीं चल रहा है लोड देने के बावजूद भी। यहाँ पे मैंने ये जो कनेक्टर लगा के रखा हूँ, इस कनेक्टर पे मैं वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ। एक्चुअल में क्या होता है, जैसे मैं लोड देता हूँ ना, ये आउटपुट बैठ जाता है। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए 12 वोल्ट ओके है। अगर इस कंडीशन में कोई SMPS आपके पास रिपेयर होने के लिए आएंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको ये डिस्चार्ज कर लेना पड़ेगा। मेरे ख्याल से डिस्चार्ज होना हो जाना चाहिए, क्योंकि इसका जो आउटपुट में वोल्टेज स्टेबल नहीं रहता है। तो इस काम के लिए आपको दो चीज़ रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि इसका फीडबैक जो सेक्शन है ये फीडबैक सेक्शन काम नहीं कर रहा है। और कभी-कभी क्या है ना कि ये जो आप LED देख रहे हो ना, ये ग्लो भी नहीं करता है। तो इसका मतलब ये होता है कि इसका जो फीडबैक सेक्शन का ये जो एक छोटा सा प्रोग्रामेबल जेनर डायोड आप देख रहे हो ना, जो कि रेजिस्टेंस के माध्यम से इसको प्रोग्राम किया जाता है, और उसके साथ ही साथ ये जो फीडबैक के लिए एक ऑप्टो कपलर लगा हुआ है, ये दोनों चीज को चेंज करना पड़ेगा। उसके बाद ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए हमारे पास पहले से मौजूद है, देखिए बिल्कुल नया और fresh T L four three one हमारा ये ट्रांजिस्टर टाइप का ये एक डायोड होता है जो कि प्रोग्राम किया जाता है रेजिस्टेंस के माध्यम से, और ये हमारे पास एक एट वन सेवन ऑप्टो कपलर है। तो इन दोनों को मैं यहाँ पे लगा के इसका आउटपुट चेक करके आपको दिखाता हूँ कि हमारा जो लोड है वो ले पाता है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं दोनों जो कंपोनेंट्स था, दोनों कंपोनेंट्स में मैं निकाल लेता हूँ, और निकलने का जो तरीका होता है ना वो भी आप देख लीजिए कि कैसे एक कंपोनेंट्स को किसी पीसीबी के अंदर से बहुत ही सेफली तरीके से निकाला जाता है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो सोल्डरिंग आयरन है ना बहुत ही अच्छे से हीट कर लेना है। उसके बाद जितने भी लेग से थोड़ा थोड़ा करके आपको इस तरीके से कर लेना है। ये देखिए, यानी कि सारे लेग्स जो ना वो मेल्ट कर देना है। यहाँ पे मेल्ट करने के बाद आगे जो आपको करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चारों के चारों लेग्स इसका मेल्ट हो चुका है। अब हमें जरूरत पड़ेंगे ये डिसोल्डरिंग विक। ये डिसोल्डरिंग विक अगर आप, आपके पास होंगे तो आप डीप पैकेज का कोई भी कंपोनेंट चुटकियों में निकाल सकते हो। अगर आपको ये वाली चाहिए तो आपको हमारे वेबसाइट पर ये वाली विक बहुत ही सस्ते में मिल जाएंगे। एक साथ दस पीस लोगे तो आपको दस रुपये से भी कम कीमत का अंदर आपको मिल जाएंगे। अभी मार्केट का रेट आपको बारह तेरह रुपीज़ में मिलती है। काफ़ी कमाल का है। मैं पर्सनल भी अपने LAB पर इस्तेमाल करता हूँ। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे इस कंपोनेंट्स को निकालने के लिए थोड़ा सा इस तरीके से पेस्ट करेंगे और उसके बाद देखिए सारे के सारे जो इसका लेग के अंदर जो शोल्डर था ना इस युग के अंदर आ जाएगा। उसके बाद हमारे जो लेग्स है ना वो फ्री हो जाएंगे। उसके बाद बैक साइड से जैसे ही आप इस कंपोनेंट्स को खींचोगे तो अपने आप बाहर निकल के आ जाएगा। तो दो लेग का फ्री हो चुका है। अब तीसरे और चौथे की बारी है, तो इनका भी सेम कंडीशन के या सेम प्रोसेस के जरिए मैं इसका शोल्डर को रिमूव कर लिया हूँ। अब उसके बाद देखिएगा कि कितना आराम से ये हमारा कंपोनेंट्स ये देखिए बाहर निकल के आ गया है। और इसका एक लेग देखिए, एक लेग इसका जल गया था, मेरे ख्याल से ये सही से स्टेबल नहीं था या कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, जिसके कारण यहाँ पे देखिए जंग भी लग गया था। और यही कारण होता है इस टाइप का power supply के अंदर इस टाइप का प्रॉब्लम के पीछे का। और अब हमें ये जो आप देख रहे हो T L four three one number का ट्रांजिस्टर टाइप का ये डायोड, इसको भी मैं सेम प्रोसेस के जरिए बाहर निकाल लेता हूँ। सबसे पहले आपको थोड़ा सा मेल्ट करना पड़ेगा और मेल्ट करने के बाद इस डिसोल्डरिंग विक के मदद से सारे को लेग्स को फ्री कर लेना पड़ेगा, जितने भी सोल्डर है इसके अंदर आ जाएगा।
ये काम कंप्लीट हो गया है। जैसे ही पीछे से इसको खींचूंगा ये अपने आप बाहर निकल के आ जाएगा। देखिए कितना आराम से ये बाहर निकल के आ गया है। अब इस जगह पे हमें सेम टू सेम नंबर का यहाँ पे ऑप्टो कपलर है, तो सबसे पहले ऑप्टो कपलर को मैं डाल देता हूँ। यहाँ पे एक नंबर पिन को आपको देख के ही लगाना पड़ेगा कि एक नंबर पिन कहाँ पे है। और मैं आपको और एक चीज़ कहना चाहूँगा कि एक नंबर पिन हमेशा जो है इसका प्राइमरी सेक्शन में होता है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि कहाँ पे एक नंबर पिन है तो यहाँ पे देखिए ये साइड हमारा प्राइमरी सेक्शन है और इस साइड सेकेंडरी सेक्शन है। तो एक नंबर और दो नंबर पिन प्राइमरी में होते हैं और तीन और चार नंबर पिन हमारा सेकेंडरी में होते हैं। तो इस ऑप्टो कपलर को हमें इस तरीके से लगाना पड़ेगा। देखिए लगा दिया हूँ। और उसके बाद इसका जो T L four three one number का है, ये जो ट्रांजिस्टर टाइप का डायोड है, ये आपको लगाना पड़ेगा। यहाँ पे सिंबल दिया हुआ है, सिंपली इस तरीके से हम इंसर्ट कर देंगे और उसके बाद पीछे से इसको हम लोग सोल्डर कर देंगे। तो थोड़ा सा मैं ऐसे कर लेता हूँ और उसके बाद सोल्डरिंग का काम भी मैं कंप्लीट कर देता हूँ। हमारा सोल्डरिंग का काम भी कंप्लीट हो गया है। अब एक्स्ट्रा जो लेग बचा हुआ है वो हमें काट के छोटा कर लेना है, नहीं तो शॉर्ट सर्किट होने का चांसेस रह जाएगा, इसलिए छोटा करना बहुत ही ज़रूरी है। अब हमारा जो मेन चीज़ था वो दोनों के दोनों लगाना कंप्लीट हो गया है। अब इसको और भी अच्छे से प्रोफेशनल बनाने के लिए मैं इस जगह को क्लीन कर लूँगा। जैसे कि देख सकते हो कि हमारा क्लीनिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने का, और टेस्ट करने के बाद ही हमें पता चल जाएगा कि हमने ये जो काम करा हूँ ये काम कंप्लीट होने के बाद सही से अपने परफॉर्म कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे जो LED है ना, पहले से थोड़ा सा ग्लो कर रहा था, अब ये फुल ग्लो करना चाहिए। तो इसके लिए हमें इसके अंदर लाइन देना पड़ेगा। तो लाइन देने से पहले मैं इसको लगा लेता हूँ। तो मैंने इस कनेक्टर को लगा दिया हूँ। लगाने के बाद मैं क्या करता हूँ, इस पीसीबी को उल्टा करके रखता हूँ और उसके बाद मैं इसके अंदर एसी सप्लाई इनपुट करता हूँ ताकि हमें पता चले कि इसका लोड का जो प्रॉब्लम था वो लोड का प्रॉब्लम ठीक हुआ है कि नहीं। यहाँ पे सबसे पहले मैं सीरीज लाइन पर कनेक्ट करूंगा, उसके बाद मैंने दिया और जैसे ही मैंने सीरीज लाइन पर दिया, हमारा फैन देखिए कितना तेजी के साथ घूमने लग गया है। अभी जो पहले फैन नहीं घूम रहा था, आप देखिए कितना तेजी के साथ फैन घूम रहा है। उसके साथ ही साथ जो इसके अंदर इंडिकेटर लगा हुआ था, अभी देखिए फुल ब्राइटनेस में ग्लो कर रहा है। पहले फुल ब्राइटनेस में ग्लो नहीं कर रहा था, अभी देखिए बिल्कुल सही तरीके से ग्लो कर रहा है। और जो हमारा लोड का प्रॉब्लम था, अब देखिए लोड का प्रॉब्लम भी ये फिक्स हो गया है। अब इसका आउटपुट वोल्टेज भी मैं एक बार चेक कर लेना चाहूँगा कि आउटपुट वोल्टेज उतना ही है या इसके अंदर कोई चेंजेस आया है, ये भी हमें पता चलेगा। और उसके बाद मैं इसको पैकिंग करके डिलीवर कर दूंगा। और बाकी जो चार SMPS रखा हुआ है, जो कि बारह वोल्ट ए भी है, लेकिन ये पाँच एम्पियर का है, तो इसका भी रिपेयरिंग का वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। अभी फिलहाल के लिए इसका वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए बारह point three point something voltage हमें देखने को मिल रहा है, मतलब ये भी हमें ओके हो गया है ये वाला Power Supply. और जो जो मैंने इसके अंदर कंपोनेंट्स को इस्तेमाल करा हूँ, चाहे वो ये वाला ट्रांजिस्टर टाइप का डायोड हो T L four three one, या तो ये वाला ऑप्टो कपलर हो, ये सारे के सारे जो कंपोनेंट्स है ये आपको हमारे online store Deep electronics lab shop पर आपको मिल जाएंगे। सिंपली आपको गूगल पे जाके सर्च करना है Deep electronics lab online store, वहां से जाके आप इन सारे कंपोनेंट्स को ऑर्डर कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ यही नहीं दोस्तों, इस पीसीबी के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स आप देख रहे हो ना, ये देखिए ये आठ पिन का आईसी है, उसके बाद ये हमारा तीन पिन का डायोड है जो कि दस दो सौ नंबर का है, उसके बाद ये ट्रांजिस्टर है। सारे के सारे कंपोनेंट्स आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे, जो कि आपको ये वाला आईसी हमेशा आपको सभी जगह पे नहीं मिलेगा, जिसका नंबर है U C three eight four three D, ये भी आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। इसको P W M I C या पावर आई सी बोला जाता है। हमारे पास सारे के सारे स्टॉक में रखा हूँ, क्योंकि जब मैं रिपेयरिंग का काम करता हूँ ना, तो उस टाइम जो भी चीज़ हमें जरूरत पड़ता है सारे के सारे मार्केट से लेकर आता हूँ, उसके बाद अपने वेबसाइट पर डाल देता हूँ, ताकि आप लोगों को भी ये सारे के सारे छोटे छोटे कंपोनेंट्स आपको हमारे वेबसाइट से मिल जाए, ताकि आपको इधर उधर भटकना ना पड़े और आपका जो रिपेयरिंग का काम है उसका हंड्रेड परसेंट आप यूटिलाइज कर सको। कंपोनेंट्स के वजह से कोई भी चीज़ आपके पास से वापस ना जाए, इसलिए हम इस तरीके का काम करता हूँ। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया दिया हूँ हमारे वेबसाइट का, वहाँ से भी जाके आप इस सारे कंपोनेंट्स को ले सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाली बात वीडियो बहुत ही पसंद आए, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, जितने भी रिपेयरिंग का ग्रुप है उसके अंदर भी शेयर कर दीजिए, ताकि बाकी लोगों को भी पता चले। और ऐसे ही वीडियो आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.